तो गाइस YULU इलेक्ट्रिक बाइसिकल का security डिपोजिट money जो रहता है उसको रिफंड कैसे करे अपना बैंक अकाउंट में, वो इस वीडियो में देखेंगे। विड्रॉल जो भी बचा है उसका विड्रॉल कैसे करना है। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आपको डिपॉजिट कैसे करना है, राइट। डिपॉजिट कैसे करना है और उसके डिपॉजिट करने के बाद ही उसको आप क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं बुकिंग के लिए 199 डिपॉजिट करने के बाद। तो इस वीडियो में मैं जो भी 199 रुपीज़ जो लास्ट वीडियो में हमने डिपॉजिट किया था तो उसको विड्रॉल करेंगे अपने बैंक अकाउंट में, रिफंड रिफंड ले लेंगे। तो वो रिफंड का क्या प्रोसेस है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो इस वीडियो में बने रहिए।
तो इस जो security डिपोजिट है उस अमाउंट को रिफंड करने के लिए आपको क्या है, YULU एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे नीचे दिख रहा है YULU money, तो उस पर क्लिक कर देना है। YULU money पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे बैलेंस दिखाएगा, YULU वॉलेट में आपका अवेलेबल बैलेंस कितना है। जो ये अवेलेबल बैलेंस है इसको आप विड्रॉल नहीं कर सकते, जो है ये ऐसे ही रहेगा। जब आप राइड लेंगे तो उसमें से ये कट जाएगा। ये जो है ये बैलेंस अवेलेबल बैलेंस दिख रहा है ऊपर, ये वाला जो है आप विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। जहाँ तक कि ये security डिपोजिट है 199, उसको विड्रॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे डिटेल्स बोल के दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है, राइट। सो डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। डिटेल पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे देख सकते हैं पूरा 199 पेड दिख रहा है, 199 ऑलरेडी यहाँ पे पेड है मेरा मतलब। तो अभी क्या करना है, यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट रिफंड बोल के यहाँ पे दिख रहा है, सही। तो रिक्वेस्ट रिफंड पर क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट रिफंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो दिख रहा है, are you sure you want to request a refund, right, you will have to pay the refundable deposit again to take a Yulu ride. यानी कि अगर आपने इस रिफंड को, ये अमाउंट को जो है withdraw कर लेते हैं, अगर आप कभी और बुक करना चाहते हैं तो फिर तभी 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 आपको बुक कर पाएंगे जब फिर आपको 199 डिपॉजिट करना होगा, तभी आप उसको बुक कर पाएंगे, राइट। तो एवरी टाइम आप बुक करते हैं उस टाइम पे 199 उसका बैलेंस होना चाहिए, ये कह रहा है, राइट। फिर भी आप अगर you know refund करना चाहते हैं तो यहाँ पे दिया है विड्रॉल करना चाहते हैं अभी, तो यहाँ पे इनिशिएट रिफंड बोल के दिख रहा है राइट साइड में ग्रीन का, वहाँ पर क्लिक कर देना है, राइट। यहाँ पे इनिशिएटिंग रिफंड का you know process हो रहा है। यहाँ पे देखिए हमको मैसेज आ गया, sit back and relax, we will keep you update, right. तो यानी कि यहाँ पे मैसेज भी आने लगा। यहाँ पे देखिए you have a new request to share message भी आ गया। यहाँ पे देखिए YULU 199 जो है, यहाँ पे आपको क्या करना है, verify yourself, right. Verify यहाँ पे सेल्फ दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि आप ही जो है इसको withdraw कर रहे हैं, उसको वेरीफाई करने को बोल रहा है। तो यहाँ पे वेरीफाई your self पर क्लिक करना है। यहाँ पे uh, जो है फर्स्ट नंबर पे आपका मोबाइल नंबर रहेगा उसको, uh, उसके बाद जो यहाँ पे कंटिन्यू टू वेरिफिकेशन का नीचे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू टू वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको एक ओटीपी आ जाएगा रजिस्टर्ड नंबर में, जो कि YULU एप्लीकेशन में जो रजिस्टर किया था उस एप्लीकेशन में नंबर ओटीपी आ जाएगा। यहाँ पर आ गया देखिए six three double zero one six, six three double zero one six, ये एसएमएस आ गया मेरे को। उस पर क्या करना है, उसके बाद जो है सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देना है, राइट। सो सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे।
उसके बाद जो है ओ टी पी सक्सेस हो गया। अब जो है यहाँ पे आपको बैंक डिटेल्स डालना है, राइट। जो बैंक यूपीआई आईडी चाहे तो यूपीआई आईडी डाल सकते हैं, या तो वॉलेट से भी, यहाँ पे अमेजन वॉलेट से भी ले सकते हैं। आपको क्या है यूपीआई आईडी डाल देंगे यहाँ पे, राइट। यूपीआई आईडी डाल देंगे तो डायरेक्ट उसमें आ जाएगा। जो नंबर है वो है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है आपको, आ, आपका यूपीआई आईडी भी यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं अभी यूपीआई आईडी पे डालकर ही
ले लूँगा। और बैंक अकाउंट भी यहाँ पे डाल सकते हैं, बैंक अकाउंट और IFSC code, no account holder name डाल के भी आपको रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। या तो मैं ईजीएस्ट वे है कि यूपीआई आईडी। तो यूपीआई आईडी क्या करना है आपको, आपका नंबर और जो आपका यूपीआई आईडी जो रहता है पेटीएम का मैं डाल दूँगा, राइट। पेटीएम का डालने के बाद जो है यहाँ पर क्या करना है, कंफर्म एंड सबमिट पर क्लिक कर देना है, राइट। तो नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे नीचे में, यहाँ पे कंफर्म डिटेल्स ये हो गया और पेटीएम डिटेल्स आ गए यहाँ पे। उसके बाद कंफर्म डिटेल्स पर नीचे क्लिक कर देंगे। सो कंफर्म नीचे क्लिक करने के बाद जो है ये processing S D refund, your S D refund will be processed shortly, right. जो है यहाँ पर जो अमाउंट 199 जो है वो डायरेक्ट आपको जो पेटीएम डाला है यूपीआई आईडी उसमें आ जाएगा, या फिर अकाउंट नंबर डाला है तो अकाउंट नंबर में आ जाएगा। लेकिन ये विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स अंदर ही ये आ जाता है। यहाँ पे देखिए ऑलरेडी पे हो गया। S D refund 199 Yulu is successfully in your account, यहाँ पे मैसेज आ गया देखिए, राइट। तो ऐसा मैसेज आ गया, राइट। यहाँ पे देख सकते हैं एस डी रिफंड कंप्लीटेड। ये ट्वेंटी फोर आवर्स बोलता है लेकिन तुरंत हो जाता है, इन अ मिनट, एक मिनट में वो यहाँ पे देख सकते हैं। अभी मैं अभी आपके साथ ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ तभी ये कंप्लीट हो गया। S D refund completed, the S D refund has been successfully transfer to the account details that you provided. यहाँ पे मैं मेरा जो पेटीएम का यूपीआई आईडी मैंने दिया था उस पर आ गया, राइट। ये जो है आप इजीली इस तरीके से रिफंड ले सकते हैं आपका अकाउंट में, राइट। अब दोबारा अगर आप बुक करना चाहते हैं तो, तो फिर दोबारा जो है 199 उसका सिक्योरिटी डिपॉजिट पे करके उसके बाद दोबारा आप राइड जो है बुक कर सकते हैं, राइट। सो आई होप एक वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.